आज असी पढ़ांगे पाठ दस गुरुता अकर्शन बच्वो ब्रेमन्ड हमेशा ही वग्यानियां ले खिचदा के इंदर रेहा है प्राचीन समयतों ही केई वग्यानियां ने इदे पेद जानना ले केई तियर्वे कीते ते उना दे सिटे सारे आंदे सामने ले आंदे कॉपर्निक्स ना आदे वग्यानियां ने आज तो बहुत समा पहलना दस्या के साडे सूर्जी मंडल विच सूरज के इंदर विच है ते सारे ग्रया इस दे इर्दगिर्द कौम दे हन फिर गलीलियों ने अपनी टेलिसकोप जिसन वसी दूर दर्शी भी केन दे हां बणाई ते इस गलू सिट किता के सूरज के इंदर विच ही है ते सारे ग्रयाज दे इर्दगिर्द कौम दे हन केपलर में एवी दस्या कि जदो ग्रै सूरज दे इर्दगिर्द कुम्देहन ता उना दा ग्रै पत अंडा कार होंदा है इसे तरह चान तर्थी द्वारे चक्कर लगांदा है सर आईजाक न्यूटन ने इस पेदनों खुलेया ते दस्या के ना सारिया अवस्थामा वेच इकको वल करिया करदा है ते इस वलनों ग्रुता आकरशन वल क्या जन्दा है असी देख दें हैं, के ज़दाओं भी किसे वस्तू नो उचाहितों सुठया जन्दा है, तो ओं हमेशा तर्ती वल ही डिख दी है तर्ती किसे भी वस्तू थे एक अकर्षन वल लगोंदी है, जिसनो गुरूता अकर्षन वल किया जन्दा है ता होन असी जान गए हैं कि गुरूता कर्शन वर्ल बारे किसने दस्या सी ता साड़ा उत्तर होगेगा सर न्यूटन ने आओ इस खोल पिछली कहानी नू जानिये बच्चो असी कहानी सुनी होई है कि सर न्यूटन अपने वगीचे वीच सेव दे द्रक्थेटां वैठे सन ता एक सेव उना ते डिग्या पर असल वीच कहानी वक्री ही है जी में आज जासी क्रोना महामारी दे दौर विच्चो लंग रहे हैं उस समय भी महामारी कारण सर न्यूटन अपने कारव एठके ही पढ़ रहे सन एक दिन ओ अपने कारदी खिड़की विच खड़े सन ता उना देख्या कि सामने सेव दे द्रक्थों सेव तुटके खेठा डिग्या उसे विले उना दे दमाग विच प्रेशन पैदा होया कि एसेव हेठा ही क्यों डिग्या उपतरवलों क्यों नहीं गिया जहां किसे हूर दिशावल क्यों नहीं गिया तैस प्रेशन ने गुरूता कर्शन दे निजम दी नी रखी सी सर न्यूटन दी इसे गल देश महांता है कि उस समय जोदों विज्ञान बहुता विक्षित नहीं सी अध्यनली बहुते यंतरम वयूद नहीं सन पर उना दुआरा उदों दे बनाए हुए निजम आज भी विज्ञानियां दा मार्ग दर्शन कार रहे हैं उना एवी दस्या कि सिर्फ तर्ती ही वस्तु आनों अपने वल नहीं खिच दी सो गो व्रेमड विचली हर वस्तु हर दुजी वस्तु नों अपने वल आकर्शित करती है सो इस रोजचेक जानकारी तो वाद आओ इस पार दे पैस, पाव, पंजाब, चीमेट, सर्वे ते अदारत प्रिशनानों पढ़िए ते जानी सो बच्चेओं होना सी जिनने भी प्रेशन करांगे हर एक प्रेशन दे विच शाननों चार आप्शन देतियां जानगियां ते असी उना चार आप्शन दे विच्चों अपना सही उत्तर लबना है सो आउँ शुरू कर दें पहला प्रेशन है अधे आपक ने दस्या कि हर एक वस्तु इस बैमेड विच दूजी वस्तु नों अपने वल एक वल दे नाल खिच दी है उस बल नों की कहन दे हन इस दियां ऑप्शन हन तकेल वल गुरूता करशन वल चुम्बकी वल केंदर मुखी वल सो इनने चार उत्रा दे विच्चों सही उत्तर लबना बहुत ही असान है क्योंकि आसी पिछली विचार चर्चा तो जान चुके है कि इस बैमेड दे विच हरेक एक वस्तु दूजी वस्तु नों अपने वल खिच दी है ते जिस वल दे नालों खिच दी है उस वल नों क्या जानदा है गुरूता अकर्षन वल सो साड़ा सही उत्तर होएगा ऑप्शन नमबर दो गुरूता अकर्षन वल प्रेशन है गुरूता अकर्षन दा नेजम किना वस्तु आते लगू होंदा है ता इस दिया ऑप्शन है गुरुता कर्शन दा निजम शोटियां वस्तुआं ते लगदा है बडियां वस्तुआं ते लागू होवेगा ए सारियां वस्तुआं ते लागू होवेगा जहां किसे ते नहीं होवेगा सो बच्चों सर न्यूटन द्वारा गुरुता कर्शन दा सर्व व्यापी निजम बनाया गया सी इस निजम दे सर्व व्यापी होन तो पाव है कि एस सारियां वस्तुवां ते लगू होगेगा चाहे वो वस्तुवां छोटिया हन चाहे वो वडिया हन चाहे वो खगोल देविच हन ते पामें उतर तीते हैं सो साड़े एस प्रेशन दा उतर हुएगा के गुरूता कर्शन दा निजम सारियां वस्तुआं ते लगू होंदा है उतर हुएगा ओप्शन नमबर तिन सारियां वस्तुआं प्रेशन है गुरूता कर्शन दे सर्व व्याप्पी निजम दी सही समीकरण दसो सो option हन F वराबर G M गुणा M over D दिकाद दो दूजी option है F वराबर G M जमा M over D दिकाद दो तीसरी option है F वराबर G M गुणा M दिकाद दो over D दिकाद दो चौथी option है F वराबर G M दिकाद दो गुणा M वटा D दिकाद दो सो पहले जानिये कि F एथे बल है D दो वस्तुआं दे केंद्रां दे विचकारदी दूरी है Capital G सर्व व्यापी स्थेरां करूं किया जान्दा है Capital M तर्तीदा पुंज है ते small M वस्तुदा पुंज है सो एस प्रिशन दे सही उत्तर दी चोन ले पहला सी गुरूता अकर्शन दे सर्व व्यापी नेजम नू पढ़ देया इस नेजम दे अनुसार दोना वस्तुआं विचकार लगन बड़ा वल उना दे पुंजां दे गुनन फल दे सिद्धा अनुपाती है सो चार आप्शन दे विचों पहला सी वो आप्शन चुनिए जिना दे विच दो वस्तुआं दे पुंज दी गुनन फल दिती गई है ता ये पहले आप्शन दे विच है तीजे आप्शन दे विच है चौथे option दे विच है उनसी सही उत्तर दी पहचान की में करिए तप फिर द्वारा निजम देख दे हा कि दो वस्तुवाँ विचकार लगणवाड़ा वल उना दे पुंजा दे गुनन फल दे सिदान उपाती है पाव दो वस्तुवाँ दे पुंजदे गुनन फल असी ये थे पुंजदे वर्ग दी गल नहीं किती सो साड़ा तीजी सरा option भी गल्थ होएगा ते चौथा option भी गल्थ होएगा दूज़ा option भी गल्थ होएगा क्योंकि उदे विच पुंजदे विचकार जमादा निशान है तो साड़ा सही उत्तर होएगा पहला के दो वस्तुवाँ विचकार लगणवाड़ा वल उना दे पुंजा दे गुनन फल दे सिदान उपाती है ते एहे वल उना दे केंद्रा विचकार दूरी पावड़ी दे वर्ग दे उल्टन पती होएगा तो साड़ा उत्तर होएगा option number 1 प्रिशन है किसे वस्तुवेच तरती दे गुरुता कर्शन वल कारण उत्पन होए प्रवेग नूं की कहनदे हैं तो इस दी option हैं प्रवेग, गुरुता प्रवेग, संबेग, पता नहीं इना चार option विच्चों सही उत्तर लबिये बचे तरती वस्तुवान आपने वल आकर्शित कर दी है ये गुरुता आकर्शन वल कारण हुन्दा है जदो वस्तु तरती वल स्तंतर विच डिग दी है तरती दे आकर्शन कारण उस दे वेग दे मुल विच परिवर्तन हुन्दा है वेग विच परिवर्तन प्रवेग पैदा करदा है ये प्रवेग तरती दे गुरुता आकर्शन वल दे कारण हुन्दा है इसे लिए इसनू गुरुता प्रवेग कहिन दे हैं सो साड़ा यथे उत्तर हुएगा option नमबर दो गुरूता प्रवेग पाव करती दे गुरूता कर्शन वल कारण किसे वस्तु वेच उत्पन होए प्रवेग नू गुरूता प्रवेग क्या जन्दा है अगला प्रेशन है जीदा मान तुरुबां ते पूमद रेखा दी तुल्ना विच डैश हुन्दा है इस खाली थानू पर अण लई इस दी option देख देयां के जीदा मान तुरुबां ते पूमद रेखा दी तुल्ना विच वद हुन्दा है काट हुंदा है कोई फर्क नहीं पेंदा है बराबर हुंदा है तो आओ इना चार आप्शन दे विच्चों अपना सही उत्तर लबिये तर्ती एक संपूरन गोड़ा नहीं है जिमे के चित्तर वे चसी देख रहे हैं दिखन दे पता लगदा है कि तर्ती दा अर्द व्यास तुरुबां दे कट ते पूमद रिखा दे ज़्यादा है इसलिए थे याद रखना कि जित्धे अर्द व्यास कट हुएगा उथे जीदा मान वद हुएगा सो चित्तर वे च देखन तो उसी कह सके दें हैं क्योंकि तुरुबां दा अर्धव्यास को उमद रेखा दे मुकावलतन कट है, तुरुबां दे जीदा मान वद होवेगा. सो साड़े प्रिशनदा सही उत्तर होवेगा ओफिशन अंबर एक वद, तर आव जीदा मान तुरुबां दे तुलना विछ वद होंदा है. तक खाली थाँ देवेच असी लिखांगे वद होंदा है प्रेशन है दे आपकने दस्या के ग्रै सूरेज दोड़े अपने अपने ग्रै पत विच को मदे हन तुसी दस सकते हो के ग्रै दा ग्रै पत दा आकार की हो जया होंदा है अप्शन हन के ग्रै दा ग्रै पत गोड़ा कार होंदा है जा ए ग्रै पत वर्गा कार होंदा है अंडा कार होंदा है जा कोई नहीं तो इस प्रेशन दे सही उत्तर लिए आओ एक चित्तरों दिखिए इस चत्र दे विच तरती दा ग्रै पत सूरज दे गिर्द दखाई दे रहा है जो दिखन ते अंडाकार है तासी जाद रखना है कि साधे सूरज मंडल दे विच जदो ग्रै सूरज दे गिर्द चक्कर लगों दे हन ता उना दा ग्रै पत अंडाकार हुंदा है ता इस प्रेशन दा उत्तर होएगा option नमबर तिन अंडाकार प्रेशन है किसे वस्तु विच मौयूद पदार्थ दी मत्रानों की कहन्दे हैं तो option देखिए कि वस्तु विच मौयूद पदार्थ दी मत्रानों पुंज केहा जन्दा है जां पार, आइतन, जां कोई नहीं तब अच्चो इते यार रखना कि किसे विच विच जो पदार्थ दी मत्रा है उसनों असी पुंज केहन्दे हैं साड़ा उत्तर होएगा option नमबर एक पुंज साथ तब महत्पुरुन ताथ जो असी याद रखनां है कि किसे भी वस्तू दा पुंज हमेशा धेर रहना है जाहे वो वस्तू तर्थी ते होगे जां वो वस्तू खगुल दे विच किते उस दा पुंज हमेशा बड़ाबर रहेगा क्योंकि ये स्थिर रेंद प्रेशन है रमंदापार तर्तीते 60 kg है कि तुसी दा सकते हो कि उसदापार चानते किना होवेगा ये प्रेशन बहुत ही महत्तपूरण है इसनी आप्शन देख देया कि जेकर रमंदापार तर्तीते 60 kg है तर चानते उस दापार वी किलोग्राम होवेगा, ती किलोग्राम होवेगा, दस किलोग्राम होवेगा, जां एक सो वी किलोग्राम होवेगा इस प्रिशन्दा सही उत्तर लबन दे लेई, आउ जानिये कि तर्थी उपर वस्तूदा पार उबल है जिसनल तर्थी उस वस्तूदा पार उबल है जिसनल चान उसनूँ अपने वल आकर्षित करदा है चान दा पुंच तर्ती दे पुंच नरों कट है इसलई चान वस्तुवां ते कट अकर्शन वल लगाउंदा है सु कैन दा पाव कि जो तर्ती दे वस्तुदा पार हुवेगा चान ते उस दा पार कट जाएगा क्यों? क्योंके चान बस्तुवां ते कट अकर्षन वल लगाउंदा है तर्ती दे मुकावले ते उन किना कट लगाउंदा है? तो याद रखना है कि चान ते किसे भी बस्तुदा पार तर्ती ते उस दे पार दा शेमा हिस्सा रह जानता है पाव एक वटा शे हिस्सा असी एस समीक्रन नूँ हल कर देया तरतीते पार है रमंदा 30 किलोग्राम ता असी लिखांगे एक वटा शे गुणा 60 ते जदों असी इनूँ हल कर देया ता साधे को उत्तर आएगा 10 किलोग्राम तो इस दा मतलव है कि जेकर रमंदा तरतीते पार 60 किलोग्राम है ता चानते उस दा पार 10 किलोग्राम रह जाबेगा पाव शेमा हिसा रह जाबेगा तो उत्तर होएगा option number 3 10 किलोग्राम एस प्रिशन दे विच ये तक याद रखन जोग है कि चन ते वस्तूदा पार तरती ते उस वस्तूदे पार दा शेमा हिसा रह जानदा है प्रिशन है दवाद ये ऐसा ये काई की है तो इस दिया option है केल्विन, न्यूटन, पास्कल, जूल option number 1 Kelvin तापमान मापन दी इकाई है option number 2 Newton ए बलनू मापन दी इकाई है option number 4 Joule ए उर्जा जा कारजनू मापन दी इकाई है ताप साड़ा उत्तर होएगा option number 3 पास्कल जो याद रखना है के दवाद ये SI1 ए पास्कल है इसनों असी Newton प्रती वर्ग मीटर दे वजों भी लिख देया जिसनों असी Newton प्रती वर्ग मीटर भी लिख देया प्रेशन है राज्जु ने एक प्लास्टक दी खाली वोतल जिस्दा टकन वंद सी पानी दी परी होई वाल्टी विच डवाउन दी कोशिश कीती उसने अपने हाथते उपर वलनू एक वल महसूस कीता इस वलनू की कहनदे हैं? इस दे आप्शन हान गुरूता वल, कुशाल वल, चुम्बकी वल, रगडवल सो एस प्रेशन दा सही उत्तर लबबन लेए आओ एक किरिया रहीं समझिए एक पानी दे परेहोई टब दे विच जदों असी एक बान्द टकन वाली खाली बोतल रख दे हाँ ते उसनों उपरों हेठाँवलों दबाँदे हाँ तथ उसी नोट करेऊ कि जदों असी हेठाँवलों दबाँदे हाँ तब बोतल उपर वलों उच्छल दी है पाव इस तेक वल लग रहा है ता असी इते याद रखना है कि किसे भी दिरावदे द्वारा जो उपर वल नूँ वल लगाया जान्दा है उसनू उशाल वल किहा जान्दा है ता इस प्रेशन दा उत्तर होएगा आप्शन नमबर दो उशाल वल पाव जदो भी किसे वस्तो नूँ द्रावदे विच डुबो मांगे ता उस उत्ते उशाल वल किरया करेगा प्रेशन है पानी दी परी वाल्टी नूँ जो तो पानी दे वड़े टब जा खूब विचो बाहर करदे हां तो बाल्टी पानी दे टब विच हलकी परतीत हुन्दी है ते बाहर करड़न ते पारी क्यों? अप्शन हन उशाल वल कारण, गुरुत्वी वल कारण, उप्रोकत विचों कोई नहीं, जा सानू पता नहीं ता अजी ये थे याद रखना है कि कोई विद्रव आपने विच दुब्बी होई वस्तूते उपर वालनू इक बाल लगाउंदा है क्योंकि गुरुत्वी वल हमेशा ही इठा वालनू लगदा है, ते उशाल वल हमेशा ही इस दे उल्ट दिशा विच उपर वालनू लगगेगा ते जदों पानी दी परी हुई वाल्टी किसे वड़े टब जा खूदे पानी विच डुबी होई है वो इसे कारण सानू हलकी परतीत हुंदी है क्योंकि उस उपर उपर वलनू उशाल वल किरिया कर रहा हुंदा है सो उसाड़ा उत्तर रिथे हुएगा ऑप्शन नमबर एक उशाल वल कारण सो प्रेशन है किस से वस्तू ते लग रहे उशाल वल दा मान दरब दे किस ते निर्वर करदा है ता इसनी ऑप्शन हैं कनता ते आयतन ते उस दे पोंज ते जा पार ते सो सब तो पहला जान दे हां कि दराबदी करदा की हुंदी है सरल शब्दा विच दराबदा गाड़ा पन उस दी करदा हुंदी है पाव जिन्नाव जादा गाड़ा होएगा असी कहांगे उस दी करदा ज्यादा है जिस तरह पानी ती शेयद दियोदारन लिए तो असी कहांगे के पानी दी कणता शेयद दे मुकावले कट है तो कि असी जान देयां कि शेयद पानी दे मुकावलतन गाड़ा होन दा है इसलेई जदो भी असी कोई वस्तु पानी दे विच डवो मागे ता उसे जो उशालवाल लगेगा ति उसे वस्तुनों जो दो असी शहद विच डुबोमांगे ता देखांगे कि शहद विच वस्तुनों डुबोन ते उस उपर लग रहा उशालवल उसे वस्तूते पानी विच लग रहे उशालवल दे नडू ज्यादा होंदा है सो असी याद रखना है कि किसे भी द्रव दी कनता जिन्नी ज्यादा होवेगी उस द्वारा उना ही उशालवल उपर वलनू लगाया जावेगा सु साड़ा उत्तर ओप्शन नमबर एक कनता होएगा सो याद रखना कि किसे भी वस्तूते लग रहे उशालवल दा मान द्रव दी कनता ते निर्वर करदा है प्रेशन है पानी दी सता ते रखी वस्तू तैरदी है जह डुब दी है क्यों आव इस देशन वे किरया रही समझ देया कि जदो लकडी दे कार्क नू पानी विच शुटिया जन्दा है तो ओ तैरण लग पेंदा है पर दुजे पासे जदो लोहे दी किल पानी विच शुटिया जन्दी है तो ओ दुब जन्दी है इत्या सी ये समझना है कि जिस वस्तू दी कन्ता पानी नालो कट होवेगी ओ पानी ते तैरदी रहेगी ते जिस वस्तू दी कन्ता पानी नालो वद्ध होवेगी ओ दुब जावेगी इस के रियादे विच लकर दे कार्क दी कंता, पाणी नाळो काट होन कारण तैरदा रहेगा, जद के लोहे दी किल दी कंता, पाणी नाळो वद होन कारणों डूब जावेगी. प्रेशन है जेकर वस्तूदा पार द्रव दे उशाल वाल नड़ों ज्यादा हुवे तब वस्तूद रव विच डैश जान्दी है तो इस खाली थानों पर अणले आप्शन देख देया तैरदी रेंदी है डोब जान्दी है इना विच्चो कोई नहीं होवेगा जहां आसी कुझ कहा नहीं सकते तो आसी देख चुके हैं कि जदो आसी पानी दे परेहुई वीकर दे विच एक लुहे दा किल रख दे हैं तो ओ लुहे दा किल डोब जान्दा है तो इत्थे आसी एक दालो खोर समझनी है कि बस्तूदा पार हमेशा हीठा वलों के रिया करदा है उशाल वल उस दे ओल्ट उपर वलों के रिया करदा है परंतु जदो बस्तूदा पार उशाल वल दे नालो वद गया ता ओ बस्तू लुहे दी किल वांग पानी दे विच डोब जावेगी सो साड़ा उत्तर होएगा कि डूब जान्दी है उपर वालनू एक वाल जिसनू उशाल वाल केंदे हन उलगांदे हन जिस्तकारण किसे विद्राबेच डूबियां होईयां वस्तुवासानू हलकियां परतीत हुन दिया हन सारे ही बच्चेयां ने एस जानकारी नू चंगे तरीके नाड दोहराई करनी है ते अपनी विज्ञान दी कताब विच पाठ दस गुरुता कर्शन वरे पूरी संजीदगी देनाल पड़दे होई पंजाब अचीवमेंट सर्वे प्रिख्या दी त्यारी करनी है बच्चेयों पंजाब चीवमेंट सर्वे दी प्रिख्या दा मुख मकसद भी ए है के बच्चे अपने पड़े होई पाठानू कंगी तरह समझ सकन ते उस समझ दे अदारते अपने आले दोले दे कुदर्ती वरतारयां परती परपक जानकारी ले सकन बच्चेयों पैस दी प्रिख्या विच सफल तादा मूल मंतर तो अड़ी वार वार दोहराई करना है एस प्रिख्या दी त्यारी लेई मेरे वलों आप सबनू तुब शामा तनवाद